तो अभी हम पढ़ने वाले हैं center of mass and center of gravity का कॉन्सेप्ट। बच्चों को थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है लेकिन आपको नहीं होगी, बस आपको दो तीन मिनट पेशेंस के साथ सुनना पड़ेगा। अगर आपने भगाई यहां से स्पीड, बोला 1.5 की स्पीड में देखूंगा सर मैं तो डबल स्पीड में देखूंगा, तो समझ लेना कि भाई ये सारी चीजें गायब हो जाएंगी। जल्दी से स्पीड को कर लो नॉर्मल, नॉर्मल स्पीड कर लें। बोला सर आपको कैसे पता, अरे क्या बात कर रहे हो सर आप, हाँ तो नॉर्मल स्पीड कर लेना। देखो मैं आपको बताऊं एक चीज, बिल्कुल हिसाब सुनना क्योंकि कंफ्यूजन है। देखो Center of Mass और Center of Gravity दोनों अलग अलग बातें होती हैं, लेकिन 99.9% केसेस जो हम देखते हैं अपनी डेली लाइफ में उनमें ये दोनों एक ही चीज है। बात समझे क्या कहा मैंने? Center of Mass और Center of Gravity दोनों अलग अलग चीजें हैं, लेकिन जो हम डेली लाइफ में अपनी देखते हैं वहां पर हर केस में Center of Mass और Center of Gravity एक ही जगह पर मिलता है, उन दोनों का एक ही मीनिंग निकलता है। तो सर अलग अलग कब होगा? समझाऊंगा ना, समझाऊंगा ना, <laughs> है कि नहीं? क्यों परेशान हो रहे हो? देखो तो अगर मैं आपसे कहता हूं Center of Mass क्या होता है, तो Center of Mass किसी भी बॉडी का ऐसा पॉइंट होता है जिसके अराउंड सारे के सारे मास का डिस्ट्रीब्यूशन सेम होता है। समझे? जैसे कि ये पूरा रजिस्टर है, अब इस पूरे रजिस्टर में मैं एक ऐसा पॉइंट ढूंढूं जिसके अराउंड जो मास है ना चारों ओर बराबर हो। जैसे कि मैंने इसका ये ऐसा पॉइंट ढूंढा, ये ये रजिस्टर बैलेंस हो गया। तो मैं Center of Mass को ऐसे भी बोल सकता हूं कि Center of Mass ऐसा पॉइंट होता है, Center of Mass ऐसा पॉइंट होता है जिस पॉइंट पर हम ऐसा मान सकते हैं कि सारा का सारा मास कॉन्सेंट्रेटेड है। मतलब यह हुआ कि मैं इस पूरे रजिस्टर को होल्ड करे बिना सिर्फ इसके Center of Mass वाले पॉइंट को होल्ड कर लूं तो फिर ये पूरी बॉडी बैलेंस हो जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ ना कि Center of Mass किसी बॉडी का ऐसा पॉइंट होता है जिसके अराउंड मास डिस्ट्रीब्यूशन सेम होता है, और अगर मैं उस पॉइंट को सपोर्ट दूं तो पूरी बॉडी बैलेंस हमारी हो जाती है। ठीक, तो मैं ऐसा बोल सकता हूं ये एक ऐसा पॉइंट है जहां पर हम मान सकते हैं कि पूरी बॉडी का आ, सारा का सारा मास इसी एक पॉइंट पर बैलेंस है। ठीक, नाउ अभी देखिए Center of Gravity क्या होता है, तो मैंने आपको बताया ना कि ये इन दोनों का एक ही मीनिंग निकलता है, लेकिन ऐसा कहा जाता है, देखो जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो यहां भी लग रही है, यहां भी लग रही है, यहां भी लग रही है। तो आप ये देखेंगे कि भाई ओवरऑल जैसे यहां एक पार्टिकल होगा, समझना, देखो मैं आपको बिल्कुल कोर समझा रहा हूं, यहां एक पार्टिकल होगा, यहां यहां एक पार्टिकल होगा, यहां एक पार्टिकल होगा, यहां एक पार्टिकल होगा, यहां एक पार्टिकल, हर पार्टिकल का मास हुआ एम, तो हर एक पार्टिकल पे mg force लगा, तो सब mg का रिजल्टेंट कहां जा रहा है, ये देखो ना बीच में से, हाँ समझना। तो अभी तो आप देखोगे कि भाई जो जनरली जो छोटी बॉडीज जो होती हैं उनके लिए हर पार्टिकल पर जो mg force होता है, जो ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की जो वैल्यू होती है वो सेम होती है, है कि नहीं? तो Center of Mass और Center of Gravity एक ही पॉइंट पर पाए जाते हैं। लेकिन अगर मैं एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट की बात करूं, जैसे कि माउंट एवरेस्ट या हिमालय, तो आप देखते हैं कि अगर मैं ज्यादा हाइट पर जाता हूं तो जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू है ये चेंज होती है, ये वेरी करती है। तो नीचे वाले पार्टिकल पे mg force ज्यादा लगेगा और ऊपर वाले पार्टिकल पे mg force कम लगेगा। बात समझ गए? तो रिजल्टेंट जो mg force होगा ना वो नीचे की साइड आ जाएगा हिमालय के या माउंट एवरेस्ट के। तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि Center of Gravity आ, किसी भी बॉडी का ऐसा पॉइंट होता है जहां पर हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि सारा का सारा वेट मतलब mg force वहीं पर कॉन्सेंट्रेटेड है, ठीक। और मैं तो हिमालय के लिए, माउंट एवरेस्ट के लिए, ऐसी बॉडीज के लिए Center of Mass अलग जगह पे पाया जाता है, थोड़ा सा ऊपर, Center of Gravity अलग जगह पे पाया जाता है, थोड़ा सा नीचे। लेकिन जो नॉर्मल बॉडीज हम देखते हैं, चाहे मैं अपनी बात करूं या आपकी बात करूं या, या इस कॉपी की, हम सभी पर जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू सेम है ना, जितनी हेड पे लग रही है उतनी टांगों पे लग रही है, तो फिर आप ऐसा बोलेंगे कि भाई जो Center of Gravity और Center of Mass एक ही जगह पर लाया करता है। तो बेसिकली मैं ऐसा बोल सकता हूं Center of Mass और Center of Gravity ऐसा सको, Center of Gravity ऐसा पॉइंट है जहां पर हम पूरी बॉडी का वेट कॉन्सेंट्रेट मान सकते हैं। अगर मैं इस Center of Gravity पे इस बॉडी को होल्ड कर लूंगा ना, सीजी अगर मैं फाइंड करके होल्ड कर लूंगा, तो ना तो ये बॉडी राइट में जाएगी और ना ही ये बॉडी लेफ्ट में जाएगी, मतलब इसमें कुछ इस तरीके का मोशन नहीं होगा। क्लियर है? तो Center of Mass और Center of Gravity generally एक ही जगह पर पाई जाती है। क्या Center of Mass और Center of Gravity, क्या Center of Mass और Center of Gravity बॉडी के बाहर हो सकती है? आंसर है बिल्कुल हो सकती है। अच्छा देखो, रजिस्टर वाले केस में तो हमने देखा कि रजिस्टर के सेंटर पे ही मिल गई, लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि मान के चलो ये मेरे पास एक रिंग है, अब इस रिंग में मैं बैलेंस करना चाहता हूं, इस रिंग को मैं बैलेंस करना चाहता हूं, तो आप ये देखेंगे कि इसका जो सेंटर, अगर मैं इसको यहां से जो है वो करता हूं तो ये, ये गिर जाएगी, यहां से करता हूं तो ये गिर जाएगी, यहां से करता हूं तो गिर जाएगी। तो हमने क्या किया कि इसके सेंटर पे इसका Center of Mass एग्जिस्ट कर रहा है, तो फिर हमने क्या किया कि सेंटर से जो है इसको अगर चारों साइड जैसे रिम में नहीं होता ये स्पोक्स निकल रहे होते ताने, ठीक, तो सेंटर पे इसका Center of Mass एग्जिस्ट कर रहा है। तो मतलब आप ये देखें, अगर जैसे ये हो गया ये, तो इसका Center of Mass कहां एग्जिस्ट करेगा? आउट ऑफ द बॉडी, समझे? ऐसी तरह से मैं और भी एग्जांपल्स आपको दूंगा, न्यूमेरिकल्स कराऊंगा, तो वहां पे Center of Mass कहां एग्जिस्ट करेगा? आउट ऑफ द बॉडी, ठीक है। तो कोई भी बॉडी अगर मुझे ढूंढना है Center of Mass कहां, तो अगर ये गिर ना जाए तो मैं इस तरीके से जहां पर भारी, देखो Center of Mass ज्यादातर कहां होगा, जहां पर मास का डिस्ट्रीब्यूशन ज्यादा होगा, जिस साइड मास ज्यादा उसी साइड को Center of Mass खिसक जाता है। क्लियर है बात समझ? अच्छा एक और चीज है, मैं आपको एक यूजफुल कंटेंट देता हूं, यूजफुल कॉन्सेप्ट देता हूं कि Center of Gravity या Center of Mass जितना नीचे खिसकेगा ना, चीजें हमको उतनी ही भारी नजर आएंगी।
समझे? जैसे कि अगर मैं आपसे कहता हूं कि एक इंसान, अरे सर ये तो आपने मीम्स में बड़ा देखा होगा भाई साहब, आपने जो है सुना होगा कि आ, मम्मी ने कहा कि बेटा सिलेंडर उठा के रख दे तो तुम्हें तो बड़ी प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन मम्मी ने कहा बेटा उस लड़की को उठा के रख दे तो आप आराम से जो है कंधे पर उठा के ले जाओगे। हाँ, ऐसा मम्मी नहीं कहेंगी, लेकिन मान के तो ऐसे केस में क्या हो रहा है वास्तव में सही, ये सही बात है कि सिलेंडर को उठाने में कष्ट तो होंगे लेकिन उस लड़की को उठाने में कष्ट नहीं होंगे। कारण समझ रहे हो? बोला सर साइकोलॉजी है। नहीं, Center of Gravity यहां पर मैटर कर रहा है। देखो क्या होता है कि आपका Center of Mass यहां, मतलब Center of Gravity यहां, अब सिलेंडर आपने उठाया ऐसे और सिलेंडर का भी Center of Gravity यहां, तो दोनों Center of Gravity ग्राउंड के पास में ही है, है कि तो वेट आप पे ज्यादा लगेगा नीचे की साइड को। अभी क्या हुआ कि आपका, आपने लड़की को उठा लिया हा हा कंधे पे, तो अभी क्या हुआ कि आपने इस लड़की को कंधे पे उठाया इस तरीके से, ये ये चलो ये मान ली मैंने ये लड़की ऐसे आपने कंधे पे उसको उठाया। अभी क्या हुआ कि आपका Center of Gravity यहां, उसका Center of Gravity यहां। अब क्या हो गया कि भाई Center of Gravity ऊपर पहुंच गया तो चीजें भारी कम लगेंगी, ऑब्वियस सी बात है, है कि नहीं? मिल गया मीम का जवाब, चलिए बहुत सही। नाउ अच्छा एक और चीज, जब भी हम बात करते हैं Center of Gravity की, जब भी हम बात करते हैं center of mass, center of gravity, देखो तो बेसिकली क्या होता है कि कोई भी बॉडी, हमारी बॉडी कैसे भी मोशन करे, लेकिन अगर आप देखो जैसे अगर मैंने जो है इस आ, मतलब इस बंदे ने इस बॉल, इस बैट को यहां से फेंका, ठीक है, अभी क्या होगा, इस रॉड को उसने फेंका तो आपने देखा कि ये रॉड पहले ऐसी थी, फिर ऐसी हो गई, फिर ऐसी हो गई, फिर ऐसी हो गई, फिर ऐसी हो गई, फिर ऐसी हो गई। तो आप देख रहे हो कि इसके जो अलग अलग पार्टिकल हैं वो तो अलग अलग मोशन कर रहे हैं। जैसे इस पार्टिकल का मोशन देखो, ये यहां है, फिर ये पार्टिकल का यहां है, देखो इसका हैंड देख रहे हो जहां से पकड़ते हैं उसका मोशन देखो, ये यहां जा रहा है, यहां जा रहा है, यहां जा रहा है, यहां जा रहा है। बट आप centre of center of mass का जो मोशन देखेंगे वो आपको एक फिक्स लाइन में ही मिलेगा। तो Center of Mass का जो मोशन होता है ये बॉडी का पाथ भी बताता है। Center of Mass का जो मोशन है बॉडी का पाथ भी बताता है। क्लियर है? तो motion of center of mass tells about the path of body. अब सवाल यहां आता है कि सवाल कैसे करेंगे सर, सवाल कैसे करेंगे? तो टेंशन मत लेना। देखो सवाल करने के लिए आपको बहुत छोटा सा काम करना है। क्या काम करना है? सवाल करने के लिए आपको यहां पर छोटी मोटी जो है मैथ समझनी है। देखो क्या होता है कि हर बार आपको लड़की तो उठाने को नहीं मिलेगी, ऑब्वियस सी बात है। आपको ना आ, सवालों में, क्वेश्चंस में आ, जो है मासेस मिलेंगे। बोला एक मास है, दो मास है, क्या बात कर रहे हो, रियल लाइफ में जो है इतनी घटिया चीजें और जो है सपनों में देखो कितनी बढ़िया बढ़िया चीजें। हाँ ना समझो, यहाँ पे देखो एक मास है ये और एक मास है ये। अभी एक मास और ये दूसरा मास, ठीक। अब होता क्या है कि हमें ना जैसे कहीं पे रखा हो या मान के चल सकते हैं एक पार्टी, एक सिस्टम, बड़ी सी कोई बॉडी, और उसमें बहुत सारे मासेस हैं। ऑब्वियस सी बात है भाई, अलग ए, एक करोड़ पार्टिकल से मिलकर के बनी है कोई चीज, या मेरे पास एक सिस्टम सिस्टम है, अब उसमें जो है ना दो मासेस हैं, ठीक। तो अभी क्या होता है कि एक हमारे पास सिस्टम है और उस सिस्टम में बहुत सारे मासेस रखे हुए हैं। मैंने एग्जांपल जो है आसान बनाने के लिए सिर्फ यहाँ पे टू मासेस ले लिए। आप क्वेश्चन कोई सा भी कर दोगे, टेंशन मत लेना। तो मान के चलो एक ये मास रखा हुआ है और एक ये मास रखा हुआ है।
दोनों मासेस एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। अब मुझे ढूंढना है कि इनका Center of Mass कहां होगा। तो सबसे पहले हमने इस मास का पोजीशन वेक्टर लिखा R1 vector और इस मास का पोजीशन वेक्टर लिखा R2 vector. और इस मास का अगर मैं Center of Mass ढूंढना चाहता हूं तो मैंने कहा मुझे मिल गया, तो मैंने इसको नाम दिया center of mass, center of mass का पोजीशन वेक्टर है, position of center of mass, ठीक है। इसको हमने नाम दे दिया आरसीएम और चलो ठीक है, ये पॉइंट हमें मिल गया, ठीक। इसको मैं नाम दे सकता हूं, ये मुझे मिल गया Center of Mass. अब क्या होता है ना कि एक सिस्टम में दो से ज्यादा मासेस भी हो सकते हैं और एक मास ऐसे, एक मास ऐसे, एक मास ऐसे, एक मास ऐसे, एक स्क्वायर के फॉर्म में, रेक्टेंगल के फॉर्म में, क्यूब के फॉर्म में, कैसे भी रखे हो सकते हैं, ठीक। तो अगर मुझे Center of Mass निकालना है तो कैसे निकालूंगा, बात समझना, ठीक है। तो Center of Mass निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो कुछ इस तरीके से होता है। जैसे मान के चलो कि मेरे आप ना जो है किसी भी एक प्लॉट में खड़े हुए हो इस तरीके से, ठीक, आप खड़े हो यहां पे, ध्यान से देखो। अब मुझे ना बताना है कि आप किस जगह पे खड़े हो, तो मैं कैसे बताता हूं। मैंने कहा कि आप जो है एक मीटर आगे खड़े हो और आप आ, या ऐसे बोल दूं आप ना दो मीटर आगे खड़े हो और एक मीटर ऊपर खड़े हो। तो मैं आपकी जो लोकेशन ऐसे बोलूंगा कि एक्स में आप टू मीटर हो और वाई में आप वन मीटर हो। तो इसी तरीके से मुझे Center of Mass भी किसी भी सिस्टम का, जैसे मान के चलो ये मेरे पास एक बॉडी है, आ, चलो ये जैसे ये मेरे पास बॉडी है, अब इसका Center of Mass बीचों बीच तो नहीं होगा ना, ऑब्वियस सी बात है, हल्का सा इस साइड को शिफ्ट हो जाएगा, बस हल्का सा इस साइड को शिफ्ट हो जाएगा। तो इसी तरीके से मुझे बताना है कि Center of Mass की एग्जैक्ट लोकेशन क्या होती है, ठीक है। तो हम एग्जैक्ट लोकेशन कैसे बताते हैं, तो एग्जैक्ट लोकेशन बताने के लिए हमें center of mass X axis में कितना दूर है और center of mass Y axis में कितना दूर है, ये दोनों चीजें फाइंड आउट करनी हो सकती हैं। जेड एक्सिस में होगा तो जेड एक्सिस के लिए हो जाएगा ऐसा। तो देखो एक्स एक्सिस में Center of Mass, तो बेसिकली Center of Mass की अगर आपको लोकेशन निकालनी है और क्वेश्चन में आपको आर वन are to दिया हुआ है, तो फॉर्मूला मैं सब सिखाऊंगा, टेंशन मत लेना, टेंशन बिल्कुल मत लेना। तो आप फॉर्मूला लगाओगे कि पोजीशन क्या पढ़ोगे उसको, position of center of mass from origin, या ऐसा बोलो position of center of mass. क्या, position of center of mass कैसे निकालोगे, m1 r1 plus m2 r2, m1 r1 plus m2 r2 plus m3 r3 plus m4 r4 upon m1 plus m2 plus m3 plus m4। बात समझ गए? देखो बहुत आसान है। अब मुझे क्या करना है कि ये जो Center of Mass है मुझे बताना है एक्स एक्सिस में कितना दूर है, वाई एक्सिस में कितना दूर है, ठीक। तो देखिए कैसे बताऊंगा, तो मैं इसको बताऊंगा m1 x1 क्योंकि हर एक पार्टिकल इसकी एक्स एक्सिस में कुछ पोजीशन है, इसकी एक्स एक्सिस में कुछ पोजीशन है, एक और पार्टिकल होगा उसकी भी एक्स एक्सिस में कुछ पोजीशन होगी, ऑब्वियसली बात है। तो उन तीनों, वो तीनों का कंबाइन मैंने कर दिया, अब उन तीनों के कारण सेंटर कहीं पहुंचेगा ना, तो बस वही चीज मुझे निकालनी है। सवाल करोगे समझ में आ जाएगा। XCM is equal to M one X one plus M two X two plus M three X three. ये एक्स थ्री क्या है? एक्स एक्सिस में मास की पोजीशन, समझ में आ गया, ठीक है। और XCM क्या है कि भाई ये सभी एक्स एक्सिस में मास के पोजीशन के बाद जो रिजल्ट, जो Center of Mass जहां पे मिलेगा ना, उसको हमने बोला XCM। YCM क्या है? वाई एक्सिस में Center of Mass की position, m1 y1 plus m2 y2 plus m3 y3 upon m1 plus m2 plus m3। Clear? Now अभी मान के चलो कि यहां पर आपको क्वेश्चन मिल गया, ये बहुत आसान है एकदम, ये सारे बच्चे छोटे छोटे बच्चे जानते हैं, इसलिए मैंने इस चीज को लिया क्योंकि आप इसका आंसर तो जानते हो लेकिन सॉल्व कैसे करेंगे ये जान जाओ। तो कभी भी आपको Center of Mass के क्वेश्चन करने हैं तो हमेशा एक ओरिजिन जरूर डिसाइड कर लें कि हाँ भाई मैं यहां से रेफरेंस लेना चाहता हूं, ठीक। तो हमने कहा कि भाई ये वाला जो पॉइंट है वो ओरिजिन पे रखा हुआ है, तो ये एक्स में कितना जीरो, वाई में कितना जीरो, क्लियर now. तो अब मुझे बताओ कि ये वाला मास ये x में कितना हो जाएगा, x में 10 सेंटीमीटर आगे आ गया तो 10, और y में ऊपर तो नहीं गया तो 10 कॉमा जीरो। बात समझ में आई? तो यहां पर आप ये देखोगे कि यहां पर मुझे एक चीज क्लियर हो गई, क्या कि x1 की वैल्यू देखो जरा, ये ये क्या है, x1 है, और ये क्या है, ये y1 है, ये क्या है, ये x2 है, और ये क्या है, ये y2 है। बस क्लियर हो गया कि ये वाला मास अभी x1 में कहां है, जीरो पे, ये वाला मास x2 में कहां है, 10 सेंटीमीटर पे, ठीक है ना। अब फॉर्मूला क्या लगाना है मुझे, देखो इसमें y axis तो है नहीं, ऊपर नीचे तो y वाली एक्सिस तो है नहीं, तो Center of Mass x axis में ही लाई करेगा। तो फॉर्मूला लगाऊंगा m1 x1 plus m2 x2 upon m1 plus m2। अब कैसे सॉल्व करेंगे, देखो m1, तो पहला मास कितने केजी का, 5 केजी का, मुझे इन, इस सिस्टम का Center of Mass फाइंड करना है, ठीक। दूसरे, अब x1 की वैल्यू कितनी है, ये जीरो पे रखा हुआ है, प्लस यहां पे देखो ये m2 कितने केजी का, 5 केजी का, और x2 कितने दूर है ये, ये 10 सेंटीमीटर पे, अपॉन में क्या है, अपॉन में m1 plus m2, मतलब 5 प्लस 5 10 हो गया। तो आप यहां पे देखेंगे 50 अपॉन 10 कितना आ गया, 5 सेंटीमीटर। तो भाई वैसे भी मुझे पता था 5 सेंटीमीटर पर Center of Mass आएगा, लेकिन आप फॉर्मूला कैसे अप्लाई करते हैं ये जो है आपके लिए वैल्यू पुट करता है। क्लियर नाउ आगे बढ़ेंगे। अब देखो, अब ये तीन सिस्टम आ गए, अब कैसे करेंगे इसको, मैं और क्वेश्चन लूंगा समझना। ये अगर आपके पास थ्री सिस्टम, थ्री पार्टिकल्स का एक सिस्टम बना हुआ है, एक मास 5 किलो का है, एक 25 किलो का है और एक 10 किलो का है। अब आपको सिस्टम का Center of Mass फाइंड करना है कि भाई मैं किस पॉइंट पे बैलेंस कर हाथ लगाऊं कि ये पूरा सिस्टम बैलेंस हो जाए, इस, इस पूरे सिस्टम का Center of Mass कहां एग्जिस्ट करेगा। तो देखो इसमें वाई एक्सिस तो है नहीं, तो हम क्या करेंगे कि वाई एक्सिस का हमें काम भी नहीं करना। तो सबसे ज्यादा जरूरी काम हमें यह करना है कि मैंने सबसे पहले यहां पर एक्सिस अज्यूम कर लेता हूं, तो ये हो गया जीरो कॉमा जीरो, इसको मैंने जीरो जीरो पे मान लिया। अब यहां से देखो एक्स एक्सिस में कितना आगे बढ़ गया, देखो ये वाला मास टेन सेंटीमीटर पे, तो टेन कॉमा जीरो। आगे बढ़ जाओ, अब देखो वाई एक्स, एक्स एक्सिस में ये यहां से ओरिजिन से कितना आगे बढ़ गया, टेन और ये थर्टी सेंटीमीटर, थर्टी, और वाई एक्सिस में जीरो। तो आप यहां पर समझो कि एक्स वन की वैल्यू क्या मिल गई, देखना जरा, एक्स वन की वैल्यू, एक्स वन की वैल्यू जीरो है, एक्स टू की वैल्यू टेन है और एक्स थ्री की वैल्यू थर्टी है, समझ गए। और y1, y1, y2, y3 सबकी वैल्यू जीरो जीरो है। अब निकाल लो m1 की वैल्यू कितनी है, देखो जरा फाइव इंटू कर पाओगे, समझ में आएगा, फाइव इंटू, ऐसे क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे आपके एग्जाम में। फाइव इंटू एक्स वन की वैल्यू, एक्स वन की वैल्यू जीरो है भाई। अब देखो ट्वेंटी फाइव, मास पच्चीस केजी का है, twenty five into ten plus M three की value ten KG into X three की वैल्यू थर्टी, अपॉन में कितना है, तीनों मास का एडिशन, तीनों मास का एडिशन कितना हो रहा है फोर्टी, ठीक। तो आप ये देखेंगे पांच तीस और ये चालीस, तो आप ये देखेंगे ये कितना हो जाएगा ढाई सौ प्लस तीन सौ, तो ये हो गया आपके पास साढ़े पांच सौ, five five zero upon forty हो जाएगा, दो सौ पचास और तीन सौ, पांच सौ पचास, तो ये, ये इतना। तो आप ये देखेंगे कि ये आपके पास आ जाएगा थर्टीन फोर जा, हाँ, तो अप्रोक्स ये आपका थर्टीन पॉइंट एट सेंटीमीटर आ जाएगा। तो Center of Mass की वैल्यू कितनी आ गई, Center of Mass की वैल्यू कितनी आ गई, थर्टीन पॉइंट एट सेंटीमीटर। मतलब Center of Mass आपका कहां एग्जिस्ट करेगा, कहां लाई करेगा, यहां पे, ओरिजिन से, यहां से थर्टीन पॉइंट एट सेंटीमीटर। ये निकाल दिया आपने Center of Mass. बात समझ में आई? चलिए बहुत सही, और कर लेते हैं, घबराओ मत, और कर लेते हैं, ठीक है। Now Center of Mass हम इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं भाई। It's taking time guys. Now अभी हम आगे बढ़ जाएंगे। अब मान के चलो आपको इस सिस्टम का Center of Mass निकालना है, तो आप यहां पे समझे ना कि आप यहां पे, यहां पे बैलेंस करोगे तो ये बैलेंस हो जाएगा, अदरवाइज नहीं हो पाएगा, ये कहीं ना कहीं गिर जाएगा। अब हम आगे बढ़ जाएंगे और इस सिस्टम पे पहुंचेंगे। अब हमने नाम दे दिया भाई ये क्या है, ये हो गया एम वन, ये हो गया एम टू, ये हो गया एम थ्री, ये हो गया एम फोर, समझे। अब आपको ना यहां पे पहला मास तो एक केजी का छोटू सा, फिर दूसरा दो केजी का, फिर तीसरा तीन केजी, फिर चौथा चार केजी। अब आप ये चारों सिस्टम मैंने चारों मास ऐसे रख दिए। अब आपको इस सिस्टम का center of mass find out करना, मतलब मैं इसको कहां बैलेंस करूं, मैं इसको कहां जो है इसको टच करूं कि भाई ये बैलेंस हो, इनका Center of Mass कहां एग्जिस्ट करेगा, ये मुझे बताना है। तो बताओ जरा पहला पॉइंट, पहला काम क्या है? पहला काम यह है कि हम यहां पर ओरिजिन डिसाइड कर लें। तो क्या करेंगे ये बताओ, ये कहां पर है, ये जो है इसको हमने बोल दिया ओरिजिन, तो ये हो गया जीरो कॉमा जीरो पे। ये वाला मास कितने मान लिया, जीरो कॉमा जीरो। अब देखो ये वाला मास एक्स एक्सिस में आप यहां से कितना आगे बढ़ गए, देखो 20 सेंटीमीटर, तो एक्स में 20 कॉमा वाई में ये वाले मास के लिए जीरो आगे बढ़े क्या, बिल्कुल नहीं। अब ऊपर आ जाओ, ऊपर देख लो ये वाले मास के लिए, क्योंकि अगर देखो ये 20 है, ये वाला भी 20 होगा, और ये 10 है तो ये वाला भी 10 ही होगा ना। अब ये वाले मास के लिए देखो M3 के लिए, M3 के लिए जरा देखना कि आप एक्स एक्सिस में कहां हो, तो देखो 20 आगे आ गए थे 20 सेंटीमीटर, तो एक्स एक्सिस में कहां हो, 20 सेंटीमीटर आगे, लेकिन इस बार ऊपर भी पहुंच गए, कितना ऊपर देखो 10 सेंटीमीटर, तो 20 कॉमा 10। यहां पे देखो, यहां पे एक्स एक्सिस में कहां हो, देखो ये 1 केजी जीरो पे है तो ये भी जीरो पे ही है, लेकिन इस ये पॉइंट ऊपर की साइड है तो ये हो गया 10 0 कॉमा 10। तो अगर आप यहां पे बिल्कुल आसान सी भाषा में लिखें तो आपको मिलेगा कि भाई ये है x1 और ये है y1, ये है x2 और ये है y2। बोला सर अब तो मैं कर लेगा, हाँ ये है x3 और ये है y3, ठीक, और ये है आपके पास x4 और ये है y4। लेकिन मैं कमेंट सेक्शन में कमेंट मांगूंगा ना तो आप बिना करे जो है, मतलब बहुत सारे बच्चे आ रहे सर आप जो है पूरा नहीं करा पाते हो, आप इतने घटिया मास्टर हो, हाँ तो आपको जो है करा ही देता हूं मैं, हाँ अदरवाइज अब तो हो ही जाएगा। बताओ जरा मुझे, बताओ, हाँ ना देखो जरा m1 x1, now अभी m1 x1 की बात करेंगे तो देखना जरा m1 की वैल्यू कितनी है, m1 की वैल्यू है 1। अब इसमें x और y दोनों एक्सिस मुझे निकालनी पड़ेंगी, और x1 की वैल्यू 0 है, प्लस m2 की वैल्यू कितनी है 2, और x2 की वैल्यू कितनी है, x2 की वैल्यू 20, प्लस m3 की वैल्यू, m3 की वैल्यू 3, 3 इंटू x3 की वैल्यू 20 प्लस m4 की वैल्यू कितनी है, m4 की वैल्यू 4 kg और x4 की वैल्यू 0। अपॉन में m1 plus m2 plus m3 कर देंगे तो आंसर आएगा। अब ध्यान से देखना जरा, ये तो जीरो हो गया और ये भी जीरो हो गया, तो आप ये देखो 20 चालीस बीस साठ आ जाएगा नहीं आ जाएगा? तो आप ये देखेंगे भाई ये कितना हो गया, 100 डिवाइडेड बाय 10। तो यहां पर जो Center of Mass जो आपको देखने को मिलेगा, XCM की वैल्यू ये हो जाएगी आपके पास 10 सेंटीमीटर, XCM 10 centimetre में। अब YCM देख लो जरा, अब तो आप कर दोगे भाई साहब, मुझे पूरा विश्वास है। M1 की वैल्यू देखो जरा, M1 का है, M1 है आपके पास 1 केजी, और y1 की वैल्यू जीरो है, प्लस m2 है आपके पास टू के जी और y1 y2 की वैल्यू भी जीरो है। तो ये देखो जरा m3 y3, तो m3 है थ्री और y3 है टेन, तो m3 कितना है थ्री और y3 है टेन, प्लस प्लस यहां पे देखो ये m4 कितना है फोर और y4 कितना है, y4 कितना है टेन। तो यहां से आपको मिलेगा चालीस और तीस सत्तर, that means ये आपका सेवेंटी अपॉन टेन, तो यहां पे मिल जाएगा आपको सेवन सेंटीमीटर। तो इस तरह से आपका जो YCM है, centre of mass in Y axis, वो पहुंच रहा है आपके पास, मतलब वाई एक्सिस में सेवन सेंटीमीटर ऊपर। तो ये पूरी टेन सेंटीमीटर की है, तो पूरी टेन सेंटीमीटर की है ना, तो आप ये देखो कि यहां पर जो है ये करीब पहुंचेगा सेवन सेंटीमीटर और वेट टेन सेंटीमीटर यहां पे, तो ये करीब यहां पे एग्जिस्ट कर, मतलब आगे टेन सेंटीमीटर एक्सिस में और ऊपर सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। तो मतलब आप ये पॉइंट बोल सकते हो कि ये हो गया हमारे पास Center of Mass. क्लियर है? तो इस तरीके से आप centre of mass find out कर सकते हैं। I hope आपको अब समझ में आ गया होगा। ट्राइंगल अगर आपको मिल जाए तो ट्राइंगल वाला तो मैं आपसे करवा लूंगा भाई साहब। देखो जरा, देखो बड़ी सिंपल सी बात है, ट्राइंगल वाला अगर आपको कोई क्वेश्चन मिल जाए तो आपको घबराना नहीं है, आपको करना है इसे टू के जी, टू के जी, फोर के जी। अब यहां Center of Mass आपसे पूछ रहा है तो कुछ भी नहीं करना आपको। लेट से ये एम वन है, ये एम टू है, ये एम थ्री है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखाओ, निकाल के दोगे, मैं कुछ नहीं जानता। जीरो कॉमा जीरो और ये आपके पास कितना हो जाएगा बताओ जरा। अब देखो जरा कितना हो जाएगा, आ, ये एक मीटर की है ना इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो ये कितना हो जाएगा वन कॉमा जीरो, और ये वाला पॉइंट कहां पहुंच जाएगा मालिक, ये वाला पॉइंट कहां पहुंचेगा, ये हाइट पर है। मुझे बताओ जरा इक्विलेटरल ट्रायंगल में हाइट कितनी होगी इसकी, ये हो जाएगी रूट थ्री बाय टू। तो ये वाला पॉइंट कितना हो जाएगा, ऊपर वाला पॉइंट देखो ये एक्स एक्सिस में मैं कितना आगे बढ़ गया, एक मीटर का आधा, तो एक्स एक्सिस में आगे बढ़ा वन बाय टू, और वाई एक्सिस में कितना रूट थ्री बाय टू। बस इस तरह से कोऑर्डिनेट डिसाइड कर लो, M one X one, X C M की वैल्यू निकाल के कितनी आ रही जीरो पॉइंट फाइव निकाल लेंगे, वैल्यू पुट करो M one X one, M two X two, M three X three. अब वाई सी एम मुझे आपसे कमेंट सेक्शन में चाहिए, मैं कुछ नहीं जानता, बात समझ, अगर आप ये नहीं बताओगे तो मैं आगे नहीं पढ़ाऊंगा, ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ जाएं। अभी हम बात करेंगे Center of Mass, अभी हम बात करेंगे centre of mass of uniformly distributed body, या ऐसे बोलूं कि भाई अगर sorry centre of mass of uniformly distributed mass. देखो अगर मेरे पास कोई एक ऐसी बॉडी है जिसमें जो मास है वो कॉर्नर पे नहीं रखा हुआ है, कॉर्नर पे नहीं रखा हुआ है, मास पूरी बॉडीज में फैला हुआ है, पूरी बॉडी में जो है फैला हुआ है नॉर्मली, जैसे कि एक प्लेन लेमिना के फॉर्म में एक रजिस्टर अभी हमने बात करी। तो इनका जो Center of Mass है वो कहां पाया जाता है, तो इनका Center of Mass पाया जाता है इनके ज्योमेट्रिकल सेंटर पे। जैसे कि इसका ज्योमेट्रिकल सेंटर क्या है, डायगोनल्स का मीटिंग पॉइंट, इसका सेंटर ऑफ पॉइंट इसी तरीके से, और इसका सेंटर ऑफ पॉइंट इस तरीके। तो ज्योमेट्रिकल जो उनका सेंट्रॉइड होगा, ज्योमेट्रिकल सेंटर पर पाए जाते हैं यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मास का Center of Mass. क्लियर है? नाउ आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा। अगर क्वेश्चन आपको इस तरीके का मिल जाए कि जहां पर मास की वैल्यू गिवन ना हो, फाइंड Center of Mass, जहां पर मास की वैल्यू गिवन ना हो वहां पर आप Center of Mass अगर निकालना चाहते हैं और इस तरह का आपको क्वेश्चन मिल गया, तो आप किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे, जरा ध्यान से समझना इस प्रसंग को, इस कहानी में आपको मजा आएगा। पहले देखो सिंपल सी बात, फॉर्मूला क्या होता है, एम वन एक्स वन होता है कि नहीं होता? अब मुझे मास नहीं पता लेकिन मुझे एरिया पता है और ये पता है कि इसकी जो डेंसिटी है वो यूनिफॉर्म है। तो बस देखो सिंपल सी बात है कि मास का फॉर्मूला होता है एरिया इंटू डेंसिटी, सिंपल सी बात है। अब डेंसिटी सेम है तो ऊपर वाली डेंसिटी, अरे भाई ये X C M is equal to M one X one plus M two X two, ऐसा कुछ होता है कि नहीं होता? हाँ, M one plus M two, ये फॉर्मूला होता है। अब समझना कि अगर मुझे जो है एरिया दिया हुआ है और अगर मुझे एरिया दिया हुआ है और कुछ नहीं दिया, सिंपल सी बात, तो मैं क्या करूंगा ना, एरिया की जगह ए वन इंटू सिग्मा लिखूंगा, यहां पे ए टू इंटू सिग्मा लिखूंगा और एक्स की जगह एक्स वन, एक्स की जगह X two upon M one की जगह भी क्या लिखूंगा, area into sigma plus area into sigma. भाई पूरी जो है एक ही जैसे डेंसिटी वाली है, तो अभी मैं यहां से सिग्मा सिग्मा कैंसिल लेके करूंगा ना, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, A one X one plus A two X two upon A one plus A two, sigma sigma cancel हो ही जाएगा। तो यहां पर सिंपल सी बात है कि फॉर्मूला जो जब मास हमें ना दिया हो, है ना, एक जैसी बॉडी हो, यूनिफॉर्म बॉडी हो, कहने का मतलब है, तो आप क्या करेंगे, तो ऐसे केस में आप फॉर्मूला लगाएंगे ये वाला, एक्ससीएम निकालना है तो A one X one plus A two X two upon A two A one plus A two, मतलब फॉर्मूला कैसे बना ये मैंने आपको अभी बता दिया, ठीक है। अब डेंसिटी वेंसिटी की ज्यादा दिक्कत नहीं लेनी। देखो तो सबसे पहले ए वन क्या है, जैसे अगर मैं ये मान लूं, अगर मैं ये मान लूं कि ये वाला जो लेमिना है, मतलब इस एल सेक्शन का मुझे centre of mass find out करना है, तो कैसे करेंगे कि भाई इसको मैं नाम दे दिया ये हो गया ए वन और इसको नाम दे दिया मैंने ये हो गया ए टू। बात समझना। तो अभी देखो ये ए वन, ए वन का एक्स एक्सिस में जो जहां भी Center of Mass लाई करेगा उसको मैं बोलूंगा एक्स वन। ए टू, इस ए टू का भी अलग से, इस ए टू का अलग से कहीं ना कहीं Center of Mass तो हो गई ना, ठीक है। तो एक्स एक्सिस में उस Center of Mass की लोकेशन क्या है उसको मैं नाम दूंगा एक्स टू। बस सिंपल, देखो कोई नहीं दिक्कत नहीं। देखो जरा, तो जैसे मान के चलो मैं अगर यहां की बात करूं तो भाई ये हाइट कितनी दी हुई है, तो ये हाइट मुझे दी हुई है सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये ओवरऑल हाइट ये कितनी हो जाएगी फिर, ये ओवरऑल हाइट हो जाएगी एट सेंटीमीटर, छह, हाँ ठीक है, एट सेंटीमीटर, ठीक है। और यहां पे मैंने मान लिया ओरिजिन, क्योंकि ओरिजिन तो मुझे मानना ही पड़ेगा, तो जीरो कॉमा जीरो। अब ये मेरे पास एरिया वन है और ये मेरे पास एरिया टू है। आप जरा देखो कि अगर मैं इस पर्टिकुलर एरिया की बात करता हूं, जैसे ध्यान से देखना, अगर मैं इसकी बात करूं इसका एरिया ये टू सेंटीमीटर है तो एक्स एक्सिस में इसका Center of Mass कहां आएगा, कहीं यहां आधे पे। और ये सिक्स सेंटीमीटर का है तो इसका Center of Mass इसके हिसाब से वाई एक्सिस में कहां आएगा, थ्री सेंटीमीटर पे। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो इसका Center of Mass, इस ए वन का Center of Mass कहां आएगा, करीब यहां पे, मतलब थ्री सेंटीमीटर वाई एक्सिस में और वन सेंटीमीटर एक्स एक्सिस में। तो देखो जरा, क्योंकि मुझे जीरो से बताना है, जीरो से, तो मैं यहां पर इसकी वैल्यू कितने लूंगा, मैं यहां पे इसकी वैल्यू लूंगा जीरो से वन कॉमा फाइव, क्योंकि दो सेंटीमीटर ये भी तो रह गया, मुझे कोऑर्डिनेट कहां से बताने हैं, नीचे से बताने हैं ना। तो देखो ये छह सेंटीमीटर हाइट है तो बीच में तीन सेंटीमीटर आ गया, दो सेंटीमीटर ब्रेड्थ है तो बीच में एक सेंटीमीटर आ गया, तो वन कॉमा फाइव, ठीक है। अब इसका Center of Mass देख लेते हैं, ये कहां जाएगा, इसका Center of Mass ये एट सेंटीमीटर है तो ये करीब जो है यहां पे फोर सेंटीमीटर यहां आ गया, थोड़ा सा मुझे और लेंथ बढ़ानी चाहिए, कोई बात नहीं जरा, ठीक है। अभी देखो जैसे यहां पे मान लेता हूं, चलो देखो Center of Mass का यहां पे लाई कर रहा है, तो अभी चार सेंटीमीटर आगे ओरिजिन से और टू सेंटीमीटर की हाइट है तो एक सेंटीमीटर ऊपर, क्लियर है। तो आप यहां पर देखो कि x1 की वैल्यू क्या हो गई, देखो जरा x1 की वैल्यू हो गई वन और x2 की वैल्यू हो गई फोर। अब इसके बाद y1 की वैल्यू क्या हो गई, फाइव सेंटीमीटर, मतलब, और यहां पे y2 की वैल्यू क्या हो गई, वन। बस खत्म है खेला भैया, खत्म है, और कुछ नहीं। सॉल्व कर डालो, सॉल्व सॉल्व कर दो, अब कोई दिक्कत ही नहीं है। इसका एरिया कितना होगा, इस वाले का area A one six into two twelve centimetre square, इसका area eight into two sixteen centimetre square, clear है। A one X one A two X two, बस लगाओ, खेल खत्म। हाँ जी भैया, एक्स टू की वैल्यू क्या है, एक मिनट, हाँ हाँ एक मिनट एक मिनट, तो मैंने इसको जो है इस तरीके से मुझे कर लेना चाहिए। यहां पे मैं एक बार और सॉल्व करूंगा इसको, ए वन एक्स वन, तो ए वन की वैल्यू क्या, ए वन की वैल्यू हो गई अपने पास six to twelve into X one की वैल्यू है वन प्लस ए टू की वैल्यू कितनी हो गई सिक्सटीन और एक्स टू की वैल्यू कितनी है four, sixteen to four. Now A one की वैल्यू फिर से ट्वेल्व प्लस इसकी वैल्यू सिक्सटीन, तो यहां पे आंसर कितना आएगा, चलो चौसठ, और ये आपके पास सेवेंटी सिक्स अपॉन ट्वेंटी एट, तो ये आपका अप्रोक्स, हाँ जी भाई टू पॉइंट सेवन सेंटीमीटर हो जाएगा। तो यहां से ओरिजिन से, ओरिजिन से आपको एक्ससीएम कितना मिल गया, ओरिजिन से एक्ससीएम कितना मिल गया? 2.7 सेंटीमीटर, मतलब 2.7 सेंटीमीटर ये आपको अप्रोक्स इतना यहां से ये 2.7 सेंटीमीटर ये मिलेगा एक्स वाला पॉइंट, और वाई वाला पॉइंट आप मुझे यहां पे निकाल करके बताएंगे, ये आपका काम है, निकाल दोगे ना, बात समझ में आ रही है? तो वाई वाला पॉइंट आप मुझे निकाल के बताएंगे। अब YCM जो है निकाल लोगे, मैं उतनी उम्मीद तो कर ही सकता हूं भाई लोगों। तो YCM आपका जो है कितना आना चाहिए, ये भी आपका 2.7 ही आना चाहिए। भविष्यवाणी बोलती है क्योंकि मैंने करके देखा हुआ है इसको, एक बार कर दे। देखो A1 की वैल्यू फिर से 12 इंटू Y1 की वैल्यू है 5 प्लस A2 की वैल्यू फिर से 16 और Y2 की वैल्यू है 1, तो 12 प्लस 16 फिर से सेम आंसर आ रहा है 2.7 सेंटीमीटर। तो मतलब एक्स एक्सिस में कितना, एक्स एक्सिस में अगर आप ये देखेंगे तो 2.7, मतलब ये 2 सेंटीमीटर का तो 2.7 एक्स एक्सिस में करीब यहां पे पहुंचेगा, और वाई एक्सिस में 2.7 हाइट तो करीब यहां पे, तो Center of Mass जो है करीब आपको यहां पे देखने को मिलेगा। तो मतलब इस एक्सिस के अबाउट आप ये देखेंगे तो इस एक्सिस के अबाउट ये देखेंगे तो मास का डिस्ट्रीब्यूशन सेम है, Center of Mass मतलब बॉडी के आउटसाइड भी एग्जिस्ट करता है। तो इस तरह के क्वेश्चन को आप आराम से कर सकते हैं।